हाय दोस्तों, मैं हूं हिमांशी और BlessedMomSquad में आपका स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में मैं बात करने वाली हूं hernia के बारे में, स्पेशली C-SECTION के बाद होने वाले hernia के बारे में, जिसको बोलते हैं incisional hernia. जो hernia होता है उसके बहुत से टाइप्स होते हैं, उसमें से ये जो incisional hernia होता है ये सर्जरी के बाद होने के चांसेस रहते हैं। Hernia में क्या होता है, जो आपका बॉडी पार्ट होता है वो अपनी जगह से थोड़ा सा बाहर की तरफ आ जाता है, जिसकी वजह से एक बल्ज क्रिएट हो जाता है, मतलब कि जो वो एरिया है वो थोड़ा सा आपको उभरा हुआ सा लगेगा। दोस्तों, C-SECTION भी आपको पता है कि एक सर्जिकल प्रोसीजर होता है जिसमें कि लोअर एब्डोमेन में कट लगता है। कट लगने की वजह से जो लोअर एब्डोमेन की जो मसल्स होती हैं वो वीक हो जाती हैं, यानी कि आसपास की जो एरिया की जो मसल्स होती हैं उनमें वीकनेस आ जाती है, जिसकी वजह से hernia होने के चांसेस हो सकते हैं। इसके साथ साथ दोस्तों, मैं ये भी आपको बताना चाहूँगी कि cesarean के बाद hernia होने के चांसेस बहुत ही रेयर होते हैं। ऐसा नहीं होता है कि हर किसी को C-SECTION के बाद hernia होगा। अगर मैं नंबर्स की बात करूँ तो कुछ स्टडीज़ के अनुसार हज़ार में से सिर्फ दो फीमेल्स को hernia होने के चांसेस रहते हैं। अब बात आती है कि डिलीवरी होने के कितने टाइम बाद तक hernia होने के चांसेस रहते हैं। तो डिलीवरी होने के बाद ज़्यादातर केसेस में पहले साल में ही जो है hernia होने के चांसेस रहते हैं, लेकिन कुछ केसेस में ये डिलीवरी के तीन साल के अंदर भी हो सकता है। ये जो incisional hernia है इसके होने के ज़्यादा चांसेस होते हैं अगर आप ओवरवेट हैं, या आपका जो कट लगा है वो ज़्यादा बड़ा है, या आपके जो एब्डोमेन के जो मसल्स हैं वो काफ़ी ज़्यादा वीक हैं, या अगर आपको डायबिटीज़ है, तो इन केसेस में जो है रिस्क थोड़ा सा ज़्यादा रहता है। इसके अलावा अगर आपकी ज़्यादा सिजेरियन हुई है, यानी कि अगर एक से ज़्यादा सिजेरियन हुए हैं तो हर cesarean के बाद hernia होने के चांसेस जो होते हैं वो बढ़ जाते हैं। या अगर आपकी पहली डिलीवरी के बाद आपको hernia हुआ है तो दूसरी डिलीवरी के बाद भी रिस्क रहता है कि आपको hernia हो सकता है। तो आपको डॉक्टर से ज़रूर डिस्कस करना चाहिए इसके बारे में अगर आपका रिपीट सिजेरियन हो रहा है। अब बात आती है सिम्टम्स की कि क्या कुछ आपको फील हो सकता है अगर आपको hernia हो रहा है। तो पहले तो आपको जो है एक बल्ज जो है वो लगेगा, जहाँ पे आपका कट लगा है उस एरिया के आसपास आपको कुछ उभरा हुआ सा लगेगा। और ये हो सकता है आपको ज़्यादा फील तब हो या तो जब आप खड़े हैं, या अगर आप कुछ स्ट्रेच कर रहे हैं, कुछ उठाने की कोशिश कर रहे हैं, या खांसते टाइम भी आपको ये फील हो सकता है। इसके बाद दूसरा सिम्टम है कॉन्स्टिपेशन का होना और नॉजिया फील होना, वॉमिटिंग जैसी फीलिंग आना। अगर आपको ये चीज़ बार-बार हो रही है, आपको बहुत ज़्यादा कॉन्स्टिपेशन हो रही है, तो ये भी एक सिम्टम है कि आपको hernia हो सकता है। अब इसके बाद अगला सिम्टम है आपके एब्डोमेन में पेन का रहना। अब यहाँ पे थोड़ा सा कंफ्यूजिंग हो सकता है क्योंकि आपका सिजेरियन हुआ है तो आपको वैसे भी थोड़ी बहुत पेन रहती है, लेकिन जितना टाइम आपको stitches को हील होने में लगता है उसके बाद भी आपको पेन हो रही है या आपको थोड़ी थोड़ी पेन पेट में हमेशा रहती है तो आपको ये जो है ज़रूर चेक करवाना चाहिए। इसके अलावा अगर आपको कट वाले एरिया में या आसपास रेडनेस लग रही है, स्वेलिंग हो रही है या किसी भी तरीके का आपको डिस्कम्फर्ट फील हो रहा है, आपको लग रहा है कि कुछ ठीक नहीं है, मुझे बड़ा अनकंफर्टेबल सा फील हो रहा है, तो ऐसे में आप डॉक्टर से ज़रूर कंसल्ट करिए। क्योंकि जैसे कि मैंने बोला ये ऐसा टाइम होता है ना कि आपका सिजेरियन भी हुआ है तो आपको हो सकता है समझ ना आए कि ये पेन c section की वजह से है या कुछ और इशू है। तो कहीं पे भी आपको अगर डाउट लगता है तो बहुत ज़रूरी है कि आप सही टाइम पे जो है डॉक्टर से ज़रूर कंसल्ट करें और अपनी हेल्थ को नज़रअंदाज ना करें। तो दोस्तों अब बात आती है ट्रीटमेंट की। तो दोस्तों hernia ज़्यादातर सर्जरी से ही ट्रीट होता है, लेकिन जितना भी मैंने पढ़ा है इसकी जो सर्जरीज होती हैं इसका सक्सेस रेट जो होता है वो हाई रहता है। तो आप प्लीज़ घबराइए नहीं, अगर आपको hernia हो गया है तो आप डॉक्टर से इसके बारे में सलाह करें और अपने ट्रीटमेंट के बारे में ज़रूर डिस्कस करें। हो सकता है माइनर केसेस में डॉक्टर सर्जरी रिकमेंड ना भी करें, तो इसलिए बहुत ज़रूरी है कि आपके मेडिकल कंडीशन के बेसिस पे ही आप डॉक्टर से कंसल्ट करके सही सलाह लें। और दोस्तों यहाँ डॉक्टर की सलाह इसलिए भी ज़रूरी है क्योंकि डॉक्टर कई सारे फैक्टर्स को समझ के जो है आपका ट्रीटमेंट आपके साथ डिस्कस करेंगे, जैसे कि रिस्क कितना है, hernia का साइज़ क्या है, आपको कितना पेन हो रहा है, आप आगे प्रेगनेंसी प्लान कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, जो इशू है वो माइनर है या मेजर है। तो काफ़ी सारी चीज़ें होती हैं जो डॉक्टर ही चेक कर पाएंगे और आपके साथ आपका ट्रीटमेंट डिस्कस कर पाएंगे। तो यही थी सारी इन्फॉर्मेशन cesarean ke baad hernia के बारे में। Thank you so much for watching Blessed MomSquad. Goodbye, take care and stay safe.